नमस्ते किसान साथियों किसान साथियों, RAJ PATEL PATIDAR Kisan YouTube channel पर आपका स्वागत है। किसान साथियों, आप देख रहे हैं सोयाबीन की खेती और किसान साथियों, सोयाबीन में यह सोयाबीन की JS बाईस अट्ठारह वेराइटी है। ये देखिए साथियों, किसान साथियों, सोयाबीन की JS बाईस अट्ठारह वेराइटी। और किसान साथियों, मैं आपको इसकी पूरी जानकारी बताने वाला हूँ मेरे इस वीडियो के माध्यम से। आप मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहे और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि इसी प्रकार आपको सही और सटीक जानकारी मिलती रहे। तो किसान साथियों, अपन बात करते हैं सोयाबीन की JS बाईस अठारह की, जो कि किसान साथियों मैंने इसकी बुआई एक जुलाई 2023 को की थी, जो कि आज 23 अगस्त 2023 है। तो किसान साथियों, आज पूरे इसको 50 दिन के समथिंग हो गए हैं और 50 दिन में इसकी कंडीशन देख लीजिए आप, मतलब कितना शानदार ग्रोथ ये देखिए, और पूरी फलियाँ मतलब ऊपर से नीचे तक लगी हुई है। और इसके घुमचे ये फली के आठ आठ दस दस के झुमके आते हैं और बिल्कुल ऊपर से नीचे तक चल रही है। किसान साथियों, इसमें फलियाँ कंप्लीट मतलब हो गई है। आज ये पूरे पचास दिन की हो चुकी है और पचास दिन में इसमें इस प्रकार से फलियाँ बनना स्टार्ट हो गई है, ये देखिए। और कर्रे भी काफ़ी है और ग्रोथ भी देख लीजिए आप। ये देखिए साथियों, JS की बाईस अट्ठारह। और किसान साथियों, थोड़ी सी ज़मीन हल्की ज़मीन में बोया हुआ है इसको, उसके बावजूद भी ये कितना शानदार, ये देखिए अभी तो कर रहे चालू है और फलियाँ बन गए, मतलब ये लगती रहती है और चलती रहती है। और फ्लावरिंग भी कहीं कहीं देखने को मिलेगा आपको, ये देखिए फ्लावरिंग भी है, ये देखिए फ्लावरिंग भी है। और किसान साथियों, ये नब्बे से बानवे दिन की वैरायटी है करीब। और ये देखिए आप, मतलब कितना शानदार प्लाट खड़ा है। और हाइट की बात करें इसकी तो हाइट भी करीब ये देखिए, मतलब पैंट की जो जेब है, जेब के बराबर इसकी हाइट हो गई है। ये देखिए, मैं आपको और अंदर चल के बता देता हूँ। ये किसान साथियों JS का बाईस अठारह का प्लाट है, ये देखिए।
अब मेरे यहाँ क्या है, बोनी लेट थी, उसके बाद बोनी होने के बाद में मैंने दवाई का यह खरपतनाशक जो दवाई आती है हर्बिसाइड, उसका दो बार प्रयोग कर दिया था, जिसके कारण सोयाबीन थोड़ी लेट हो चुकी है, पूरी जल गई थी। उसके बावजूद भी अभी फलियाँ स्टार्ट हो गई, लगना चालू हो गया है। और मैं आपको और बता देता हूँ इसकी फली की कंडीशन क्या है। ये देखिए, इस प्रकार से अभी फली की कंडीशन है इसकी। ये देखिए जे एस बाईस अट्ठारह। और किसान साथियों, अधिक जानकारी के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं। और भी मैं आपको इसकी लास्ट हार्वेस्टिंग से लगा के एवरेज तक का पूरी जानकारी आपको मेरे इस चैनल के माध्यम से बताता रहूँगा। ये देखिए, अब खेत के बीच की स्थिति बता रहा हूँ, शानदार तरीके से खड़ी है। जे एस बाईस अठारह वो वहाँ पे मेरे और ये मैं खेत के बीच में बिल्कुल खड़ा हूँ। ये उसके बाद की स्थिति भी आपने देख ली है। और बता देता हूँ मैं आपको, मतलब कोई भी पौधे में मतलब फलियाँ कमज़ोर नहीं है, अच्छी खासी लगी हुई है। ये देखिए, और अभी आठ दिन बाद और बताऊंगा आठ दिन में कितना परिवर्तन होता है, क्योंकि बहुत सारे कर रहे हैं, अभी सही से फल दिखाई नहीं दे रहा है इसमें, क्योंकि बोनी लेट है। और फिर आपको बताया मैंने हर्बिसाइड का इसमें प्रयोग करने से क्या है कि थोड़ा सा आ, लेट हो गया है, दो चार दिन का फ़र्क ज़रूर हो गया है इस वैरायटी में। इस बार किसी भी वैरायटी में हो जाता है, अगर हर्बिसाइड अगर दो बार छीटोगे आप तो लेट तो होना ही होना है। तो किसान साथियों, आप हमारे साथ ऐसे बने रहे और आपको मैं हर बार सही, बिल्कुल सही और सटीक जानकारी देता रहूँगा। ये देखिए इसमें कर रहे काफ़ी शानदार है और ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा है। ये एक बिल्कुल एक एक पौधे में मतलब शानदार, अभी मैं बता नहीं सकता हूँ कितनी फलियाँ है, क्योंकि कर रहे अभी बन रहे हैं किसान साथियों। अब बत-, देखते हैं अपन के कितने सेट होते हैं इस वैरायटी में अन्य वैरायटियों की तुलना में। तो किसान साथियों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय जवान जय किसान।